गरीब पर ठंड का कहर। ये कहानी माधव नाम के एक आदमी की है, जो अपनी पत्नी रूपा के साथ सीतापुर गांव में रहता था। माधव गांव में खेती करता था और लगान के रूप में गांव का सेठ फसल का आधे से ज्यादा हिस्सा ले जाते थे और बाकी जो बचता था उसी से माधव को खेती का खर्च और घर का खर्च चलाना पड़ता था। एक दिन माधव की पत्नी रूपा घर का काम कर रही थी, तभी माधव उसके पास आता है।
रूपा, वो सेठ का आदमी लगान लेने आया है। जो तुम्हें मैंने पैसे दिए थे वो मुझे दे दो, लगान दे देता हूँ।
अरे तीन ही तो रुपए हैं और वैसे भी वो पैसे तो ठंड से बचने के लिए रखे हैं ना। आपने कंबल भी तो लाना है, तभी जाड़े के दिनों में खेत में सोया जाएगा ना।
उसका बाद में देख लेंगे कुछ ना कुछ, लेकिन अभी लगान नहीं दिया तो वो गले पड़ जाएगा।
बताओ तो क्या देखोगे और कहाँ से आएंगे पैसे कंबल के लिए? कोई खैरात में तो देकर जाएगा नहीं, और कंबल के बिना इतनी ठंड में खेत में रात कैसे कटेगी? पुराना कंबल तो जगह जगह से फटा हुआ है। इनका सही है, काम हम करें ठंड में और हम मरें और पैसे ये लेकर जाएं। तभी माधव प्यार से अपनी पत्नी रूपा को बोलता है,
रूपा मैं देख लूंगा, तुम बस चिंता मत करो, जाओ जल्दी पैसे लेकर आओ।
तभी रूपा गुस्से से बोलती हुई अंदर जाती है। क्या फायदा ऐसी खेती करने का, रात भर खेत में सोने का, जब सारा पैसा तो ये सेठ ले जाते हैं। इनको क्या पता इतनी ठंड में कैसे जानवरों से तुम फसल को बचाते हो। ऐसे बोलते हुए रूपा जो कंबल के लिए माधव ने उसे कुछ पैसे रखे थे वो लेकर आती है और माधव को दे देती है और माधव लगान दे देता है और अपनी जान छुड़ाता है। कुछ दिनों में कड़ाके की ठंड पड़ने लगती है और माधव के पास खेत में सोने के लिए अभी भी वही पुराना फटा हुआ कंबल था। माधव अपने खेत के किनारे बांस के पत्तों की छतरी के नीचे अपनी चारपाई पर पुराना फटा हुआ कंबल ओढ़े लेटा हुआ था और ठंड से कांप रहा था और उसकी चारपाई के नीचे उसका कुत्ता सांबा भी पैरों में मुंह डाले सर्दी से कुहू कुहू कर रहा था। इतनी ठंड में उन दोनों में से एक को भी नींद नहीं आ रही थी।
तुम्हें कितनी बार बोला है मेरे साथ खेत में मत आया करो, लेकिन नहीं, हर रोज मेरे पीछे आ जाते हो और मेरे साथ ठंड में ठिठुरते रहते हो।
माधव की बातें सुनकर सांबा चुप हो जाता है, मानो वो समझ गया हो कि उसकी आवाज से मालिक को भी नींद नहीं आ रही है। कुछ देर बाद माधव चरपाई से उठकर सांबा के पास आकर बैठ जाता है। माधव अपने हाथ से सांबा की पीठ सहलाते हुए बोला,
कल से मेरे साथ मत आना, नहीं तो ठंडे हो जाओगे। और ये हवाएं न जाने कहाँ से इतनी ठंड ला रही हैं। और दूसरी तरफ वो किस्मत के धनी लोग मोटे मोटे कंबल ओढ़े हुए आराम से सोए हैं और हम यहाँ ठंड से मर रहे हैं। सब किस्मत का खेल है, बस कैसे भी करके ये रात कट जाए।
सांबा अपनी दुम हिलाते हुए माधव की तरफ देखता है। तभी माधव बोलता है,
बस, आज की रात काट ले, कल से मैं यहाँ नीचे पुआल बिछा दूँगा, फिर तू उसी में घुसकर बैठ जाना, उससे ज़्यादा ठंड नहीं लगेगी।
तभी सांबा अपने दोनों पैर उठाकर माधव के कंधे के पास रखता है और माधव के मुँह के पास अपना मुँह लाता है। माधव को उसकी सांस गर्म लगती है। फिर माधव उठकर अपनी चारपाई पर लेट जाता है। अब माधव सोने की कोशिश करता है। कभी इस तरफ़ करवट लेता तो कभी दूसरी तरफ़ करवट लेता। ठंड मानो जैसे उसकी हड्डियों को अंदर तक छू रही थी। बहुत कोशिश करने पर भी माधव को नींद नहीं आ रही थी। माधव आसमान की तरफ़ देखता है।
अभी तो सुबह होने में बहुत पहर है, न जाने ये रात कैसे कटेगी।
तभी माधव चारपाई से नीचे उतरता है और धीरे से सांबा को उठाकर अपनी छाती से लगाए चारपाई पर अपने साथ सुला लेता है। कुत्ते की देह से न जाने ये कैसी दुर्गंध आ रही थी, पर माधव उसे अपनी गोद से चिपकाए ऐसे सुख का आनंद ले रहा था, मानो बरसों से उसे ऐसा सुकून नहीं मिला हो। और तभी अचानक सांबा उठता है और छलांग लगाकर भागता है। मानो कोई जानवर खेत में आया हो। सांबा कभी एक किनारे तो कभी दूसरे किनारे भागे जा रहा था। माधव भी उठकर देखना चाहता था, लेकिन इतनी ठंड से वो पूरी तरह काँप रहा था और उस फटे हुए कंबल को छोड़ने की माधव की हिम्मत ही नहीं हो रही थी। माधव के खेत के पास एक जंगल था और वहाँ हवाओं से पत्ते गिरने की आवाज़ आ रही थी और माधव सोचता है,
उठकर जाता हूँ और पत्ते इकट्ठा करके आग जला लेता हूँ और अपने शरीर को गर्म कर लूँगा। यहाँ लेटे लेटे तो मैं वैसे भी जम जाऊँगा।
लेकिन तभी वो सोचता है,
जंगल में न जाने कितने कीड़े होंगे और जानवर भी। वहाँ जाने से तो अच्छा है कि इसी कंबल में अपनी रात काट लूँ।
सहसा माधव उठता है और पास से अदरक के दो तीन पौधे उखाड़ लेता है और उसका झाड़ू बना लेता है और जंगल से पत्ते इकट्ठे कर लेता है और पत्तों का बड़ा सा ढेर लगा लेता है और फिर उसमें आग जला लेता है और कुछ ही देर में अच्छी खासी आग जल जाती है। माधव अपने पूरे शरीर को सेकता है और आग के पास बैठा रहता है।
ये उपाय पहले क्यों नहीं सूझा? अगर पहले ही आग जला लेता तो ठंड में इतना नहीं ठिठुरना पड़ता।
तभी माधव का कुत्ता सांबा भी आग के पास आकर बैठ जाता है और आग सेकता है। तभी माधव कुत्ते को बोलता है,
क्यों? अब तो ठंड नहीं लग रही ना तुम्हें? देखो, मैंने आग जलाई है, पूरा शरीर सेक ले अब तू भी।
सांबा अपनी दुम हिलाता हुआ माधव को देखे जा रहा था। तभी थोड़ी देर के बाद आग जलना बंद हो गई थी और अब सारी पत्तियों का ढेर भी जल गया था। बीच बीच में हवाओं से उस आग के ढेर से आग जल रही थी, लेकिन अभी भी वो लोग आग सेक रहे थे। माधव अपना पुराना फटा हुआ कंबल ओढ़े आग के पास बैठा ही रहता है।
तभी अचानक से जानवरों के चलने की आवाज़ आने लगी और सांबा उठकर खेत की ओर भागा। माधव को भी ऐसा लगा मानो नील गाय का झुंड उसके खेत के पास आ गया हो, लेकिन ठंड इतनी थी कि उसकी आग के पास से उठने की हिम्मत ही नहीं हो रही थी और वो खुद को समझाते हुए बोलता है,
सांबा यहीं खेत में होगा, वो नील गायों को खेत में आने ही नहीं देगा और उनको भगा देगा।
तभी माधव को ऐसा आभास हो रहा था कि नीलगाय उसके खेत में चर रही है, लेकिन एक बार फिर ठंड उसे उठने नहीं देती। एक पल के लिए वह हिम्मत करके उठता भी है, लेकिन तभी ठंडी हवाएँ उसके पूरे शरीर को ठंडा कर देती है और वह वापस से आग के पास बैठ जाता है। ठंड ने मानो उसे पूरी तरह जकड़ दिया था और माधव आग के पास से उठ ही नहीं पा रहा था। उधर सांभा नील गायों पर भौंके जा रहा था, लेकिन नील गायों का वो झुंड माधव के खेतों की सारी फ़सल चुगता जा रहा था। आग के पास बैठे बैठे माधव को पता ही नहीं चला कि उसे कब नींद आ गई और वह वहीं आग के पास गर्म ज़मीन पर सो गया और नील गाय पूरा खेत खाली कर गई। माधव को सोए हुए बहुत देर हो गई थी और सुबह का सूरज सर पर चढ़ आया था। तभी माधव की पत्नी रूपा खेतों में आ जाती है और वो माधव से बोलती है, देखो कैसे घोड़े बेचकर सो रहे हो, सूरज सर पर चढ़ आया है। नीलगाय पूरा खेत चुग गई और तुम यहाँ सोए हो। तभी माधव उठकर देखता है,
तुम यहाँ? क्या तुम खेत में गई थी?
और नहीं तो क्या, तुम तो यहाँ आराम से सोए हो, चलो खेत में चलकर देखो, सारा खेत साफ़ हो गया है। जब माधव खेत में जाकर देखता है तो खेत पूरा खाली था और सारी फ़सल नील गाय साफ़ कर चुकी थी। क्या फ़ायदा हुआ इतने समय से खेत में सोने का? एक दिन में सारा खेत खाली करवा दिया, अब क्या करेंगे? माधव मन ही मन खुश हो रहा था। उसे अपनी फ़सल बर्बाद होने का दुख नहीं था। वो तो मन ही मन ये सोचकर खुश हो रहा था,
चलो अब जान तो छूटी, कम से कम अब इतने जाड़े में खेत में नहीं सोना पड़ेगा।
कड़ाके की ठंड पड़ रही थी और चारों ओर हाड़ कपा देने वाली हवाएँ चल रही थी। लोग दुबक कर अपने घरों में बैठे हुए थे, नहीं तो आग सेक रहे थे। मनोहर की भी ठंड में बहुत बुरी हालत थी। वह कुछ ही दिन पहले अपने गाँव से शहर आया था नौकरी की तलाश में, लेकिन इतनी भयानक ठंड हो रही थी कि उसे नौकरी ढूँढने की हिम्मत ही नहीं हुई। मनोहर हिम्मत जुटाकर अपने घर से बाहर निकला और सड़क पर बैठे लोगों के साथ आग सेकने लगा। अरे दीपू भाई, लगता है इस बार तो ये ठंड हम लोगों का पीछा नहीं छोड़ेगी। इस बार तो सारे रिकॉर्ड तोड़ेगी, देख लेना।
हाँ भाई, सही कह रहे हो तुम। पता है इस ठंड में हमें कितना नुकसान हो रहा है। व्यापार ठप पड़ चुका है। अब कोई ग्राहक सामान लेने के लिए बाहर घर से निकलेगा ही नहीं तो सामान की बिक्री कैसे होगी? रमेश, तुम सही कह रहे हो। कोहरे के कारण ट्रेनें भी देरी से चल रही हैं। अब ट्रेनें ही जब सामान को यहाँ से वहाँ नहीं पहुँचा पाएंगे तो ऑनलाइन सर्विस पर भी असर पड़ेगा। लोग अगर कुछ खरीदेंगे तो बीच में ही रुक जाएगा।
क्या ही कर सकते हैं भाई, अब मुझे ही देख लो। मैं गांव से शहर आया था काम की तलाश में, लेकिन इतनी कड़ाके की ठंड पड़ रही है कि मैं नौकरी के लिए कहीं जा ही नहीं पाया। मेरे पास चार पांच दिन का खर्च चलाने के लिए पैसे और बचे हुए हैं, लेकिन उसके बाद क्या करूंगा मुझे भी नहीं पता।
अच्छा भाई, ये बताओ कि तुम यहाँ क्या काम करना जानते हो? अगर मौसम अच्छा रहा तो कल सुबह मैं तुम्हें एक सेठ के पास ले जाऊंगा, वह तुम्हें नौकरी जरूर देगा।
हाँ भाई, मैं एक पढ़ा लिखा आदमी हूँ, मैं कोई भी काम कर सकता हूँ। बस एक बार ठंड चली जाए तो मैं नौकरी मांगने के लिए फिर से घूमने लगूंगा।
दीपू और बाकी लोग आग सेकते सेकते बात करते रहते हैं और आधी रात हो जाने के बाद अपने घरों में वापस चले जाते हैं। मनोहर अपने घर जाता है और सोचता है,
हे भगवान, मैं कितनी उम्मीद लेकर गांव से शहर आया था, लेकिन पता नहीं मेरे जीवन का कष्ट कब दूर होगा, कब मुझे नौकरी लगेगी और कब मैं अपने माँ बाप का नाम रोशन कर पाऊंगा। मैंने इतनी सारी पढ़ाई जो की है, आज तक मेरे काम नहीं आई है। भगवान, अब जब मैं शहर आया हूँ तो तुमने ये ठंड का कहर ढा दिया है।
अगली सुबह जब मनोहर उठता है तो वो बाहर देखता है मौसम थोड़ा कम ठंडा है।
आज का मौसम थोड़ा अच्छा है। आज सारे दिन काम खोजूंगा और दीपू ने जिस सेठ के पास जाने को कहा था उसके पास भी जरूर जाकर देखूंगा। मुझे लगता है सबसे पहले मुझे दीपू के पास ही जाना चाहिए।
मनोहर उठकर दीपू के घर जाता है। अरे भाई मनोहर, कैसे आना हुआ? आओ चाय पी लो।
अरे भाई, मुझे चाय नहीं पीनी। आज मौसम थोड़ा अच्छा हुआ है। आप उस दिन किसी सेठ के बारे में बता रहे थे जिनके पास काम है। अगर आप मुझे उनके पास ले चलें तो मैं आपका बहुत शुक्रमंद रहूंगा।
अरे भाई, पहले नौकरी तो मिल जाने दो, फिर कहते रहना मेरा शुक्रिया अदा आराम से। वैसे कह तो तुम ठीक रहे हो, आज का मौसम बहुत अच्छा है, चलो सेठ के पास चलते हैं। सेठ के पास जाकर दीपू कहता है, सेठ जी, आप एक बंदे को ढूंढ रहे थे ना, अपने खास काम के लिए मैं लेकर आ गया हूँ। ठीक है दीपू, मैं देख लेता हूँ कि ये काम कर सकते हैं या नहीं। दीपू चला जाता है। हाँ, तो आपने अपना क्या नाम बताया था?
जी, मेरा नाम मनोहर है।
हाँ, तो मेरे पास तुम्हारे लिए लिखाई पढ़ाई से जुड़ा हुआ एक काम है। अगर तुमने वो ठीक तरीके से कर दिया तो समझ लो तुम्हारी नौकरी पक्की।
आपने मुझे एक मौका दिया, मैं उसके लिए भी आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ।
इतनी उर्दू बोलने की जरूरत नहीं है, और अगर तुमने काम ठीक से किया तो नौकरी मिलेगी। अभी ये काम करो, फिर मैं देखता। सेठ जी उसे लिखाई पढ़ाई का काम समझाकर चले जाते हैं। मनोहर को काम समझ में आ जाता है और वो करने बैठ जाता है, लेकिन मनोहर की किस्मत इतनी अच्छी नहीं रहती। कुछ ही समय के बाद मौसम फिर से बिगड़ने लगता है और सेठ जी को मनोहर को वापस जाने के लिए कहना पड़ता है।
लेकिन सेठ जी, मैंने जो भी थोड़ा सा काम किया है उसे आप देख तो लीजिए।
देखो भाई, ठंड बढ़ने लगी है, मैं ये काम कल देख लूंगा। अभी तो मैं जा रहा हूँ सब बंद करके, जब मौसम खुलेगा तो मैं दुकान खोल दूंगा, तुम आकर यहाँ काम मुझे दिखा देना।
ठीक है सेठ जी, तो मैं इंतजार करता हूँ मौसम के खुलने का।
मनोहर उदास होकर अपने घर वापस आ जाता है। मनोहर को फोन आता है तभी उसकी माँ का। हेलो बेटा, कैसा है तू? मेरा फोन भी नहीं उठाता। आज उठा लिया है तो मुझे सब कुछ सच सच बता दे। तेरा काम कैसा चल रहा है? वहाँ तू ठीक तो है ना? सुना है शहर में बहुत ज्यादा ठंड पड़ रही है।
क्या बताऊं माँ, सब बुरा चल रहा है। इतनी ठंड हो रही है कि लोग अपने काम काज को भी नहीं जा पा रहे हैं, दुकानें नहीं खुल रही, यातायात बंद है। मैं परेशान हो गया हूँ। अगर दो तीन दिन में ये मौसम नहीं खुला तो मुझे गांव वापस आना पड़ेगा। मैं ये भी नहीं जानता कि मैं वापस आऊंगा भी कैसे, क्योंकि वाहन भी नहीं चल रहे हैं और दो तीन दिन के बाद हो सकता है मेरे पास पैसे भी न बचे।
तू चिंता मत कर बेटा, सब ठीक हो जाएगा। मनोहर की माँ उसे दिलासा देकर फोन रख देती है। मनोहर अगली सुबह का इंतजार करने लगता है और सुबह होते ही और ठंड बढ़ जाती है। मनोहर और दुखी हो जाता है। वो फिर भी हिम्मत बांधकर किसी तरह सेठ जी के घर पर जाता है और दरवाजा खटखटाता है। सेठ जी का लड़का दरवाजा खोलता है। अरे भाई, जब तुमसे कहा था कि कामकाज की बातें दुकान पर आकर किया करो तो घर पर क्यों आए हो? मैं दरवाजा ज्यादा देर तक खुला नहीं रख सकता, ठंड बहुत है और पिताजी को भी कल रात से ही बुखार आया हुआ है। एक बार उनका बुखार चले जाने दो, फिर अपनी राय बताएंगे। मनोहर मुंह लटका कर वहां से वापस आ जाता है। तभी वह अपने घर में एक चूहा देखता है।
एक तो मेरे घर में पहले ही इतनी परेशानी है, ऊपर से ये चूहा न जाने कहाँ से आ गया। इस कमबख्त ने ही मेरे कंबलों में कुतर कुतर कर छेद कर दिए हैं। अब तो रात को नींद भी अच्छे से नहीं आती। मैंने क्या बिगाड़ा है किसी का जो मेरे साथ ऐसा हो रहा है।
चूहा उसे देखता हुआ अपने बिल में घुस जाता है। मनोहर अगली सुबह दीपू के घर जाता है। दीपू बाहर आग सेक रहा था।
दीपू भाई, कैसे हो?
मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ भाई, तुम बताओ तुम्हारा काम कैसा चल रहा है? सेठ जी के यहाँ तो बात नहीं बनी, कहीं और नौकरी मिली तुम्हें?
मैं अभी और कहीं देखने की नहीं सोच रहा हूँ भाई। सेठ जी की तरफ से कुछ जवाब आ जाए तो आगे की बात सोचूं।
लगता है भाई मनोहर, तुम्हें किसी ने खबर नहीं दी। सेठ जी को बहुत तेज बुखार आया हुआ था और उनकी कल रात को मृत्यु हो गई है। अब उनकी दुकान शायद ही कभी खुले। उनका परिवार ठंड खत्म होने के बाद उनकी अस्थियों को लेकर हरिद्वार जाएगा। मनोहर ये बात सुनकर चौंक जाता है।
क्या कह रहे हो दीपू भाई, सेठ जी अब नहीं रहे?
जानता हूँ विश्वास करना नामुमकिन है, लेकिन इस कड़कड़ाती ठंड में कब किसके प्राण निकल जाएं कोई नहीं जानता भाई। मनोहर निराश होकर आगे शहर में चला जाता है। वह जगह जगह जाकर नौकरी की तलाश करता है, लेकिन उसे नौकरी नहीं मिलती। एक बिल्डिंग के नीचे से गुजरते हुए मनोहर के ऊपर एक आदमी बाल्टी का गंदा पानी फेंक देता है। मनोहर पहले ही ठंड से कांप रहा था। पानी गिरने के बाद वह लगभग बेहोश ही होने वाला था। माफ करना भाई, मैंने तुम्हें नहीं देखा। तुम तो पूरे भीग गए हो। ऐसी ठंड में ऐसा गीले रहना सही नहीं रहेगा। तुम एक काम करो, अंदर आ जाओ। सतीश मनोहर को अपने घर के अंदर ले जाता है और उससे कहता है, मुझे माफ कर दो भाई, मुझे नहीं पता था कि तुम नीचे से गुजर रहे हो। मैंने अभी अभी कपड़े धोए हैं, इसलिए सोचा कि उसका पानी फेंक देता हूँ।
इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है मेरे भाई, मेरी किस्मत ही खराब है। मैं गांव से निकला था एक नौकरी पाने के लिए और अब यहाँ आया हूँ तो ठंड के कारण सब ठप पड़ा हुआ है। ना कहीं मुझे कोई काम दे रहा है और ना ही मुझे आगे कोई काम मिलने की उम्मीद है, क्योंकि ना तो ये ठंड खत्म होगी और ना ही मुझे काम मिलेगा।
ऐसी ठंड में काम मिलना तो मुश्किल है भाई, लेकिन तुम प्रयास करते रहो। एक दिन भगवान ने चाहा तो तुम्हें कामयाबी जरूर मिलेगी। सतीश उसे चाय पिलाता है और कुछ देर उससे बात करता है। तुम्हें निराश नहीं होना चाहिए। तुम्हें नौकरी नहीं मिल रही है, शायद इसलिए क्योंकि ऊपर वाला चाहता है कि तुम नौकरी ना करो। हो सकता है उसके पास तुम्हारे लिए और बेहतर प्लान हो।
मुझे झूठा दिलासा मत दो भाई, मुझे पता है अगर भगवान मेरे लिए कुछ सोच रहा होता तो अब तक मुझे कुछ ना कुछ काम दे दिया होता। मैं इतना पढ़ा लिखा हूँ, फिर भी मुझे कहीं नौकरी नहीं मिल रही। अब ये ठंड पता नहीं कितने लोगों की जान लेगी। कल ही जो व्यक्ति मुझे नौकरी देने वाला था उसकी मौत हो गई। इससे बुरा और क्या हो सकता है।
सतीश उसे कुछ गर्म कपड़े देकर घर से विदा करता है। मनोहर अपने घर पहुंचता है तो देखता है कि चूहे ने उसके एक पैंट की जेब कुतर दी है। मनोहर आग बबूला हो जाता है और अपनी सारी ठंड भूलकर चूहे को ढूंढने लगता है। उसे चूहा अपने बिस्तर के नीचे छुपा हुआ मिलता है।
मेरा आज से पहले कभी इतना दिमाग खराब नहीं हुआ। मैं इस चूहे को जिंदा नहीं छोड़ूंगा। इसके लिए मुझे अपने घर को ही क्यों ना तोड़ना पड़ जाए, लेकिन मैं इस चूहे को अब जिंदा नहीं छोड़ सकता। इसने मेरी परेशानियों को दोगुना कर दिया है। मेरे कंबलों में छेद कर दिया और अब इसने मेरी इकलौती बाहर पहनने वाली पैंट को भी खराब कर दिया है।
मनोहर डंडा उठा लेता है और चूहे को मारने लगता है। चूहा फुदक फुदक कर कभी इस कोने भागता तो कभी उस कोने। मनोहर गुस्से में चिल्लाता है,
एक जगह रुक जा शैतान, आज वैसे भी मैं तुझे ज़िंदा नहीं छोड़ूँगा। तूने बहुत परेशान कर लिया मुझे। अब मैं नहीं देखूँगा कि तू मेरी कौन सी चीज़ पर बैठा है। मैं उसके साथ ही तुझे खत्म करके ही दम लूँगा।
और मनोहर बिना कुछ देखे समझे अपने सामान पर डंडा चलाने लगता है। जहाँ जहाँ चूहा भागता, मनोहर बिना देखे समझे वहाँ डंडा घुमाने लगता। फिर चूहा अपने बिल में घुस जाता है। मनोहर एक फावड़े से उस चूहे का बिल खोदना शुरू कर देता है।
मैंने तुझसे पहले ही कह दिया था, ज़िंदा तो मैं तुझे छोड़ूँगा ही नहीं। तू चाहे बिल में छुप जा या फिर आसमान में उड़ जा।
मनोहर उस चूहे के बिल को खोद डालता है और बिल खोदने के बाद उसे चूहे के बिल में एक पोटली दिखाई देती है।
अरे, ये कैसी पोटली है? चलो इसे खोलकर देखते हैं।
मनोहर उस पोटली को खोलकर देखता है तो वो चौंक जाता है, क्योंकि उसमें हीरे जवाहरात और सोने चांदी भरे हुए थे। मनोहर को लगा कि उसकी लॉटरी लग गई है।
भगवान, तू कितना दयालु है। मैंने तुझे कितना गलत समझा। तूने चूहे का भेष बनाकर मुझे ये सोने चांदी दिए हैं। सतीश ठीक ही कहता था कि तू नहीं चाहता कि मैं नौकरी करूँ, इसलिए तूने मेरी नौकरी कहीं लगने नहीं दी। मैं ये सामान लेकर वापस अपने गाँव लौट जाऊँगा प्रभु।
मनोहर हाथ जोड़कर और उस पोटली को लेकर सो जाता है। अगली सुबह ठंड काफ़ी कम हो चुकी थी। मनोहर ईश्वर का ऐसा इशारा समझ चुका था। उसे जाते वक्त दीपू मिलता है। क्या हुआ मनोहर भाई, वापस जा रहे हो क्या?
हाँ भाई, मुझे जो चाहिए था वो मुझे मिल गया।
और वो अपने गाँव वापस चला जाता है और अब ठंड भी धीरे धीरे घटने लगती है।